हेलो कैसे हूँ बच्चो बच्चो आज हम व्याकरण का पाड़ चार पढ़ेंगे सरों के मात्रा चिन देखिए पढ़िए और समझिए राजा तितली गुडिया जूला म्रग शेर सैनिक मौर पौधा बच्चो आपने उपर दिये गए चित्रों को देखा और उनके नामों को पढ़ा नामों में आने वाले व्यंजनों के साथ लगे रंगीन चिन्हों पर ध्यान दीजिए ये रंगीन चिन ही मात्रा चिन कहलाते हैं देखिए जैसे राजा में आ की मात्रा लगी है, तितली में ई की मात्रा लगी है, छोटी और बड़ी, गुडिया में छोटा उ की और छोटी ई की आ की मात्रा लगी है, जूला में बड़ा उ और आ, म्रग में रशे रिशी की मात्रा लगी है, शेर में ए की मात्रा लगी है, सै उसे औरत और आ की मात्रा लगी है मात्रा चिन व्यंजन वर्ण के किस ओर लगेंगे अब इस विशे में पढ़ेंगे उधारण के लिए कैव वर्ण के साथ सभी मात्रा चिन इस प्रकार लगते हैं व्यंजन वर्णों के पहले लगने वाला मात्रा चिन छोटी ई व्यंजन वर्णों के बाद लगने वाले मात्रा चिन आ, ई, ई, ओ, आउ देखो बच्चों, आ की मात्रा व्यंजन के पीछे लगती है, बड़ी ई की मात्रा भी व्यंजन के पीछे लगती है, जैसे आ की मात्रा के आ, का, रे, कार, ई की मात्रा के ई, ले, की, ओ की मात्रा के ओ, ये, ले, को, यल, आउ की मात्रा के आउ, आ, को, व्यंजन वर्णों के शिरो रेखा के उपर लगने वाले मात्रा चिन ए, और आई के ए, के, ले, आ, के, ले, आ, के, ले, आ, के, अई, मैं, रे, आ, कैम, रा, देखा बच्चों आपने, मात्राएं इस प्रकार से लगाई जाती है, व्यंजन वर्णों के नीचे लगने वाली मात्राएं मात्रा चिन छोटाऊ, बड़ाऊ, री, छोटाऊ, के, उ, आ, कुवा, के, उ, दे, न, आ, कूदना, कै, कैमे, रे, श, कै, क्रशक ए, स्वर के लिए, अलग से कोई मात्रा चिन नहीं बनाया गया है, क्योंकि ए, सभी व्यंजन वर्णों में मुझूद है, जिस तरह कै व्यंजन वर्ण सभी मात्रा चिन लगाए गए हैं, उसी तरह वर्ण माला के सभी व्यंजन वर्णों पर ये मात्रा चिन लगाए जाते हैं केवल रे वर्ण में उ तथा उ की मात्रा उसके बीच लगती है जैसे रे उ ई रूई ए मैं रे उ दे अम्रूद व्यंजन वर्णों के साथ मिलाकर बोले जाने वाले स्वरों के वर्ण मात्रा चिन कहलाते हैं एस्वर के लिए कोई मात्रा चिन नहीं है क्योंकि एह परतेक व्यंजन वर्ण में मुझूद है चार तरह के मात्रा चिन हैं व्यंजन वर्ण के पहले बाद में पहले बाद में उपर तथा नीचे लगने वाले चिन चलिए बच्चों, हमने ये पार्ट पढ़ा और हमने मात्राओं के बारे में जाना बच्चों, आईए अभ्यास प्रश्न करें रिक्त स्थानों में मात्रा चिन लगाकर शब्दों को पूरा कीजिए रिक्त स्थानों में मात्रा चिन लगाकर शब्दों को पूरा कीजिए चलिए बच्चों, देखे घै, ओ, गैपर ओ की मात्रा लगाएंगे डै, आ, घोड़ा रै, रैपर आ की मात्रा, रा, तै, रात अब ट्रेश नमबर दो निमलिखित सब्दों में परियुक्त मात्राओं के स्वर लिखे सुभह, सुभह में मात्रा किसकी है? छोटा उ की, जैसे यहां छोटा उ लिखा हुआ है अब लड़की, लड़की में बड़ी ए की मात्रा आई है, तो हमें यहां ए लिखना है अब गय, खरगोश, खरगोश में ओ की मात्रा आई है तो हमने यहाँ ओ से ओखली लिख दिया है गय, तबला, तबला में आ की मात्रा आई है तो हमने यहाँ आ लिख दिया है डय, शेर, ए की मात्रा, शेय, रह, शेर तो हमने यहाँ एसे एडी लिख दी म्रग में रश रिशी की मात्रा आई है तो हमने यहाँ पर रश रिशी लिख दिया है क्या कर दिया है रश रिशी लिख दिया है अब बच्चों प्रश नमबर तीन रंगिन किये गए स्वरों की मात्राओं को व्यंजन वर्णों के साथ मिलाकर उधारण के अनुसार लिखिये चैवू है आ चुंहा, रैवू पैये आ रुपिया मैं छैले इ मचली नै री पै नरप सै ए नै इ कै सैनिक देखा बच्चों आपने ये मात्राओं स्वर सहित लिखे हुए हैं लेकिन हमें इन्हें मात्रा लगा कर तब लिखना है अब चलिए बच्चों कुछ करके सीखिए चित्र देखकर उचित सब्द के सामने सही का निशान लगाईए ये क्या है? ये गाजर है तो हमें गजार पर नहीं लगाना है निशान गाजर पर लगाना है नहीं गजरा पर लगाना है तो गाजर सही शब्द है इसलिए हमने गाजर पर सही का निशान लगाया अब कोयल है कोल नहीं है, कोईल नहीं है तो ये है कोयल है, कोयल मुर्गा मुर्गा पर हमने मुर्गा पर निशान लगाया है मरुगा पर नहीं मुर्गा पर नहीं तितली तितली बड़ी की मातरा नहीं आती तितली में छोटी की मातरा आती है ती तै ले ले पर बड़ी की मातरा ली तितली तो हमने तितली पर सही का निशान लगाया है गुलाब गय उ ले आ बै गुलाब गय पर बड़े उ की मातरा नहीं लगती है ना ही ओ की मातरा लगती है तो हमने ओ की मातरा लगा कर ये शब्द सही कर दिया है बच्चों ये सारे शब्द आप अच्छे से याद भी करेंगे और अपनी कॉपी में भी लिखेंगे ठीक है ये पार्थ हमारा पूरा हुआ दूसरा चैप्टर हम बाद में करेंगे धन्यवाद बच्चों